हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप डीजे का बिज़नेस कैसे शुरू कर सकते हैं। अगर आप डीजे का बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं तो आपको वो किन किन चीज़ों की आवश्यकता रहेगी, आप अपने बिज़नेस को कैसे बढ़ा सकते हैं, इस बिज़नेस को कैसे शुरू कर सकते हैं, इस बिज़नेस के लिए आपको कितनी लागत और कितना प्रॉफिट मार्जिन रहेगा, इन सब चीज़ों की जानकारी मेरे इस वीडियो में दूँगी। तो फ्रेंड्स, मेरे इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। तो शुरू करते हैं। पहले बात कर लेते हैं डीजे का बिज़नेस कैसे शुरू करें। बिज़नेस को सीख लें। बिज़नेस, कोई भी बिज़नेस करने से पहले फ्रेंड्स उस बिज़नेस को सीख लेना चाहिए ताकि हमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए और जो भी इस बिज़नेस में अगर कोई नुकसान होता है तो वो उस नुकसान से भी हम बच सके। फिर दूसरी बात आती है कि dj business को स्टार्ट करने के लिए चाहिए होता है कि सही अनुभव होना ज़रूरी होता है। फ्रेंड्स, इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए आपको इस बिज़नेस का अनुभव होना ज़रूरी होता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर म्यूज़िक सिस्टम्स होते हैं, इन सबको आपको थोड़ा थोड़ा सीखना पड़ता है। अब बात करते हैं बिज़नेस की योजना बनाएँ। कोई भी बिज़नेस करने से पहले उस बिज़नेस की हमें योजना बना लेनी चाहिए। dj business की प्लानिंग करते वक्त आपको मार्केटिंग और वित्त का विशेष ख्याल रखना पड़ेगा। मार्केटिंग टेक्निक, मार्केटिंग टेक्निक मतलब आप कौन से एरिया में आप ये बिज़नेस कर रहे हैं, आपके आसपास के एरिया में और कितने डीजे वाले हैं, उनसे आपको थोड़ा बहुत संपर्क रखना पड़ेगा। आप अपने बिज़नेस को कैसे बढ़ा सकते हैं, मार्केटिंग में, मार्केट के अंदर कौन-कौन से जो म्यूज़िक सिस्टम है वो कौन सा नया लॉन्च हुआ है, आप ये बिज़नेस कर रहे हैं तो कैसे, कहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, पूरा म्यूज़िक सिस्टम लाके कर रहे हैं या फिर ओनली डीजे, जैसे अपन देखते हैं कि गाड़ियों के ऊपर ओनली वो एक सिस्टम लाके रखते हैं जो कि खाली डीजे रहता है, अदर और कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं रखते हैं, उस अकॉर्डिंग आप ये बिज़नेस करें। तो इन सब चीज़ों की आपको पहले योजना बनानी पड़ेगी। शुरुआत में आपको कितने लोगों को काम पे रखना है, व्यापार कितने लोगों को काम पे रख के आप व्यापार करेंगे, मतलब आप कितने स्टाफ रख रहे हैं, क्या है, या केवल खुद ही शुरू कर रहे हैं, इन सब चीज़ों को आपको पहले प्लान करना होगा, फिर ही आप ये बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगर आप ये बिज़नेस करते हैं तो आपको किन किन चीज़ों की आवश्यकता रहती है। आवश्यकता जैसे इसके डीजे के लिए आपको कौन कौन से आवश्यक उपकरण चाहिए होते हैं, जैसे लैपटॉप हो गया, channel mixer, DJ mixer, sound system, DJ light, headphone इत्यादि। इन सब चीज़ों की आपको आवश्यकता रहेगी इस बिज़नेस के लिए। रजिस्ट्रेशन आपको करवाना होगा, लोकल अथॉरिटी से आपको लाइसेंस लेना होगा। किराया निर्धारित करें। किराया निर्धारित करने से मेरा मतलब है कि जब भी जैसे आपका जो डीजे का किराया है, एक रात का आप आठ हज़ार लेंगे या दस हज़ार लेंगे, वो किराया आपके म्यूज़िक सिस्टम के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका म्यूज़िक सिस्टम कितना अच्छा है, कौन सी कंपनी का है, या फिर एरिया वाइज भी डिपेंड करता है, या फिर आपका डीजे कितना दूर जा रहा है, ये सब चीज़ों के ऊपर आपका किराया डिपेंड करता है।
इन्वेस्टमेंट की बात करें तो इस बिज़नेस के लिए कम से कम आपका एक से पाँच लाख तक का इन्वेस्टमेंट रहता है, क्योंकि आपको जगह भी चाहिए। जगह से मेरा मतलब एक दुकान तो आपको लेनी पड़ेगी, फिर आपको गाड़ी भी चाहिए होगी, आपको म्यूज़िक सिस्टम, सारे लैपटॉप और ये जो भी है ये थोड़े एक्सपेंसिव आते हैं। तो टोटल मैं बताऊँ तो आपको कम से कम एक से पाँच लाख का इन्वेस्टमेंट होता है। फिर आपको स्टाफ को भी सैलरी देनी पड़ती है। ये अब बात करते हैं इसके अंदर प्रॉफिट मार्जिन क्या रहता है। तो प्रॉफिट आपकी मार्केटिंग पे डिपेंड करता है। मार्केटिंग से मेरा मतलब है कि आप अपने बिजनेस की मार्केटिंग कैसे करेंगे। आपको या तो पैम्पलेट छपवाएं, सोशल साइट पे अपने डीजे का ऐड दे, और जो भी शादियां होती हैं उनके लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा कांटेक्ट करें। इस तरीके से आप अपने बिजनेस की मार्केटिंग कर सकते हैं। और प्रॉफिट एक दूसरा आपके ऊपर निर्भर करता है कि ऑर्डर कितने मिलते हैं, कि आपको कितने ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर मिलते हैं, उसके ऊपर भी आपका प्रॉफिट डिपेंड करता है। आपको जितना ज़्यादा ऑर्डर मिलेगा उतना ही आपको इस बिज़नेस में प्रॉफिट रहेगा। तो फ्रेंड्स धन्यवाद। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरा Rd Business Idea चैनल है, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको कोई भी इंस्ट्रूमेंट्स चाहिए, लैपटॉप, और अगर आप जानना चाहते हैं कि ये सस्ते कहाँ मिलते हैं, अगर आप डीजे का बिज़नेस कर रहे हैं तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, मैं आपको उनके कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगी। धन्यवाद फ्रेंड्स।